जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग बेटा? ओके बेटा, हम स्टार्ट कर रहे हैं लेंसेज। लेंसेज, लेंस के बारे में सोचें तो फ़ौरन जहन में क्या आता है? टिपिकल लेंसेज आते हैं, मैग्नीफाइंग ग्लास आता है, आपके सामने आई कॉन्टैक्ट लेंसेज आते हैं, ठीक है, और, और भी टिपिकल लेबॉर्ट्री लेंसेज आते हैं। लेंस बेटा एक जनरलाइज टर्म है, लेंस बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। ये देखो, सबसे पहले देखते हैं what is a lens. Lens होता क्या है? ये लेंस नहीं है, अगर ये ग्लास स्लैब है, ग्लास ट्रांसपेरेंट ग्लास स्लैब, ये ग्लास स्लैब है जो विंडो में लगी होती है ना ग्लास, वो है, ये लेंस नहीं है। ये भी लेंस नहीं है, ट्रांसपेरेंट ब्लॉक है लेकिन लेंस नहीं है। ये भी लेंस नहीं है, ट्रांसपेरेंट है लेकिन लेंस नहीं है। ये भी लेंस नहीं है, ट्रांसपेरेंट है लेकिन ये लेंस नहीं है। और ये गोल ट्रांसपेरेंट चीज, इट इज अ लेंस। और एक semi circle, transparent block semi circle का, इट इज अ लेंस। ये तो है टिपिकल लेंस, लेंस। और drop of water is a lens, और ड्रॉप ऑफ वाटर कॉपी पे गिर गया, ये भी लेंस है। तो आप देखिए इनमें क्या चीज़ नहीं है और इनमें क्या चीज़ है, तो आपको नजर आएगा कर्व। लेंस क्या होता है? Any transparent medium whose at least one side is curved. Lens पे कर्व होना जरूरी होता है। तो लेंस क्या होता है? लिखिए definition, any transparent medium whose at least one side is curved, curve होना जरूरी है। तो बेटा इसको पॉज करके के देख लीजिएगा, ये वीडियो लेक्चर है, मैं आपको लाइव लेक्चर नहीं दे रहा, मैं इसको अपलोड कर दूंगा, आप पीछे रह जाएंगे तो पॉज कीजिएगा और देख लीजिएगा इसको। तो लेंस क्या होता है? Any transparent medium whose at least one side is curved. तो ये लेंसेज नहीं है, ये लेंस नहीं है, ये लेंस नहीं है, ये लेंस नहीं है, ये लेंस है, ये लेंस है और ये भी लेंस है। कर्व होना चाहिए। तो क्या होता है? Lens is any transparent material whose at least one side is curved, वो होता है लेंस। अब मेरा बेटा दो किस्म का कर्व होता है, बाहर की तरफ और अंदर की तरफ, ठीक है। बाहर की तरफ जो कर्व होता है ना, बाहर की तरफ, उसको बोलते हैं कन्वेक्स, और जो अंदर की तरफ कर्व होता है उसको बोलते हैं कनकेव। दो किस्म के कर्व होना चाहिए ना, दो किस्म के कर्व होते हैं। बाहर की तरफ कर्व है तो कन-, कन्वेक्स, अंदर की तरफ कर्व है तो कनकेव। केव अंदर की तरफ होती है ना, तो केव से याद रखिए कनकेव है। तो basically there are two types of lenses. कौन कौन से लेंसेज होते हैं? Convex lens and concave lens. बेटा टॉप से देख रहे हैं तो ऐसा ही है, ये टॉप व्यू है, ये क्या है? टॉप व्यू लेंस का। टिपिकली लेबोरेटरी लेंसेज की बात कर रहा हूं। टॉप से देखा तो बिल्कुल ऐसे ही नजर आ रहा है, ऐसे। साइड से देखें ऐसा नजर आ रहा है या ऐसे नजर आ रहा है। तो अगर ऐसे नजर आ रहा है तो ये लेंस बन गया। साइड से देखा तो, साइड से देखा तो ऐसे नजर आ रहा है, यू, यू आउटवर्ड कर्व्ड है, और ऐसे ये इनवर्ड कर्व्ड है।
तो ये जो आउटवर्ड कर्व है ये कन्वेक्स होता है। ये कौन सा कर्व होता है? कन्वेक्स। और जो इनवर्ड कर्व है ये क्या होता है? कनकेव। तो दो किस्म के लेंस होते हैं, कर्व दो किस्म का होता है ना, convex concave, convex concave, convex concave, अंदर की तरफ केव। तो लेंसेज दो तरह के होते हैं, कन्वेक्स लेंसेज, कनकेव लेंसेज। ये भी कन्वेक्स लेंस है, ये साइड व्यू है, क्रॉस सेक्शनल व्यू है। ये आप यूँ नहीं देख रहे, यूँ देख रहे हैं, साइड से देख रहे हैं, इसको क्रॉस सेक्शनल व्यू कहते हैं। ओके, ये भी लेंस है, ये भी लेंस है, ये भी लेंस है, ये तीनों कन्वेक्स लेंस है। और ये भी, ये भी कनकेव है, ये भी कनकेव है, ये भी कनकेव है, ये तीनों कनकेव लेंस है, you know यूँ। सो सामने से देखो यूँ नजर आएगा, साइड से देखो यूँ नजर आएगा। ये तीनों कनकेव लेंस है, ये कनकेव लेंस है। अब इनमें क्या चीज़ कॉमन है, इन तीनों में क्या चीज़ कॉमन है? ये दरमियान में थिक है, साइडों पे थिन है, दरमियान में थिक है, साइडों पे थिन है, दरमियान में थिक है, साइडों पे थिन है। तो ये कौन से लेंस होते हैं? ये होते हैं convex lens, which are thick from centre and thin from edges. और ये क्या है? दरमियान में थिन, दरमियान में थिन, दरमियान में थिन, साइडों पे थिक, ये होते हैं कनकेव लेंसेज। तो लिख लेते हैं क्या होते हैं जी convex lens, thin from edges and thick from centre. तार छोटी है, आ रही है। ओके, कन्वेक्स लेंस क्या होते हैं? कन्वेक्स लेंस, कन्वेक्स लेंस क्या होते हैं? Thick from centre and thin from edges. Thick from centre and thin from edges, thin, thick from centre, thin from edges, ये होते हैं कन्वेक्स लेंस। और ये क्या है? Thin from centre and thick from edges, concave. Concave क्या होते हैं? Thin from centre, thick from edges. बेटा ये वीडियो लेक्चर है जहां पे आप पीछे रह जाएंगे, रोकिएगा और दोबारा देख लीजिएगा। तो ये होते हैं कन्वेक्स लेंस, ये होते हैं कनकेव लेंस, ये होते हैं कन्वेक्स लेंस, ये होते हैं कनकेव लेंस। कन्वेक्स लेंस क्या होते हैं? Thick from centre, thin from edges. Okay, अब ये फर्क क्यों है बेटा? ये तीनों थिक फ्रॉम सेंटर है, थिन फ्रॉम एज, तीनों कन्वेक्स हैं। ये जो लेंस है ना पहले वाला, ये होता है बाई कन्वेक्स लेंस। ये क्या होता है? बाई कन्वेक्स लेंस। ये बाई कन्वेक्स है, दोनों साइडें कन्वेक्स हैं, इसको बोलते हैं बाई। हम यही बात करेंगे, biconvex, biconvex lens. देखो इसकी ये साइड भी अंदर की तरफ है, ये साइड भी अंदर की तरफ है। ये क्या है? Biconcave, biconcave lens. अच्छा, ये साइड फ्लैट है और ये साइड कर्व्ड है और आउटवर्ड कर्व्ड है, है तो कन्वेक्स क्योंकि साइडों पे थिन है, दरमियान में थिन है, तो कन्वेक्स लेंस, लेकिन एक साइड प्लेन है ना, इसको बोलते हैं प्लानो कन्वेक्स लेंस। इसको क्या बोलते हैं? Plano convex.
है ये कन्वेक्स लेंस क्योंकि thin from edges thick from centre. ये क्या है? ये अंदर की तरफ है, ये बाहर की तरफ, ये तो कनकेव भी है कन्वेक्स भी है। ओवरऑल कन्वेक्स है क्योंकि दरमियान में थिक है, साइडों पे थिन है, तो इसको क्या बोलेंगे? है तो कन्वेक्स लेंस, concavo convex, concavo convex lens. क्यों भाई? है तो ये कन्वेक्स लेंस, दरमियान में थिक है, साइडों पे थिन है। अब इधर आ जाए, ये क्या है? दरमियान में थिन, साइडों पे थिक, दरमियान में थिन, साइडों पे थिक। ये क्या है? ये कनकेव लेंस है। ये क्या है? Plano concave, plano concave lens. ये प्लानो कनकेव है, ये बाई कनकेव, ये प्लानो कनकेव। अच्छा, अब इसकी ये साइड आउटवर्ड है कन्वेक्स, ये साइड इनवर्ड है कनकेव, तो ये वाला लेंस क्या होगा? होगा तो कनकेव क्योंकि दरमियान में थिक है, साइडों पे थिक है, होगा तो कनकेव लेंस। कौन सा कनकेव? कन्वेक्सो कनकेव, कन्वेक्सो कनकेव। हम ये यूज करेंगे बेटा, ये यूज करेंगे और ये यूज करेंगे। आपको पता होना चाहिए कोई भी लेंस जो दरमियान में थिक है, साइडों पे थिन है, वो कन्वेक्स है। A drop of water is a convex lens, semicircle is a convex lens. Is it clear to you? तो बेटा आपको पता होना चाहिए कन्वेक्स लेंस क्या होता है और कनकेव लेंस क्या होता है। आगे चल रहे हैं। लेंस क्या होता है? Any transparent medium whose at least one side is curved, curve होना जरूरी है, बाहर की तरफ कन्वेक्स, अंदर की तरफ कनकेव, बाहर की तरफ कन्वेक्स, अंदर की तरफ कनकेव। अच्छा, फिर जो भी lenses thin from edges thick from centre वो कन्वेक्स होते हैं, और जो thin from centre thick from edges वो कनकेव होते हैं। ठीक है बेटा, आगे चल रहे हैं नेक्स्ट। अच्छा बेटा, कन्वेक्स लेंस क्या करते हैं? कन्वेक्स लेंस करते क्या हैं? देखो कन्वेक्स लेंस क्या करते हैं, तो उसके लिए मैं आपको ये समझाता हूँ। आपको याद होगा हमने पढ़ा था प्रिज्म। प्रिज्म में जब रे आती है, यूं रे आती है, यहाँ से रे आ रही है सपोज, ओके, ये रे आ रही है, ये क्या करती है? ये बेस की तरफ मुड़ती है, बेस, ये बेस है ना, बेस की तरफ मुड़ती है। आप कहेंगे सर ये तो रट्टा लगाया हुआ है, मैं आपके साथ समझा देता हूँ बेस की तरफ क्यों मुड़ती है, दोबारा देखते हैं। रे बेस की तरफ मुड़ती है, याद कर लें, लेकिन इसको कॉन्सेप्चुअली बताते हैं। ये रे आ रही है, सबसे पहले आप यहाँ पे क्या करोगे, नॉर्मल ड्रॉ करोगे। मैं नॉर्मल बना रहा हूँ, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल बना लिया। अब क्या करेगी रे, स्ट्रेट तो नहीं जाएगी ना, स्ट्रेट तो नहीं जाएगी ना, ये फास्ट से स्लो हो रही है ना, it will bend toward the normal, it will bend toward the normal, normal की तरफ झुक जाएगी, it will bend toward the normal. अब यहाँ पे बनेगा नॉर्मल, ये नॉर्मल बन गया, ठीक है बेटा। अब ये स्ट्रेट तो नहीं जाएगी, यूँ स्ट्रेट तो नहीं जाएगी, स्लो से फास्ट हो रही है, स्ट्रेट नहीं जाएगी, it will bend away from the normal, normal से अवे हो जाएगी, it will bend away from the normal, away, तो बेस की तरफ मुड़ती है रे। कन्वेक्स लेंस में बेस, प्रिज्म में बेस की तरफ मुड़ती है रे। अच्छा, एक प्रिज्म यूँ रख दिया, अब ये ये रे क्या करेगी, ये इसकी बेस ऊपर है ना, ये ऊपर को मुड़ेगी, तो अगर मैं दो प्रिज्म्स को ऐसे रख दूं तो जो पैरेलल रेज है वो करीब आ जाएंगी। अब सोचो अगर मैं इन दोनों इसको प्रिज्म्स को जोड़ के इसको, इसको ग्राइंड कर दूं, कर्व कर दूं, उसको ये वाली शेप दे दूं, ये वाली शेप दे दूं, इसको ग्राइंड कर दूं, गोल कर दूं ज़रा और ये शेप दे दूं, तो क्या होगा? ये ऊपर वाला पार्ट जो है ना, ऊपर वाला पार्ट इस प्रिज्म की तरह एक्ट करेगा, वो रे को यूं नीचे भेजेगा, और जो नीचे वाला पार्ट है, नीचे वाला पार्ट, ये, ये नीचे वाला पार्ट इस प्रिज्म की तरह एक्ट करेगा। तो लेंस रे को रिफ्रैक्ट करते हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे प्रिज्म करते हैं ना, वैसे ही लेंस भी रे को रिफ्रैक्ट करते हैं। तो ये क्या कर रहा है, ये लेंस रेज को करीब लेके आ रहा है ना, करीब लेके आ रहा है, इनको कन्वर्ज कर रहा है ना, तो उसका एक और नाम रख दिया कन्वर्जिंग लेंस। कन्वेक्स लेंस क्या करते हैं, कन्वर्जिंग लेंस होते हैं। तो they are what, converging lens. ये रेज को कन्वर्ज करते हैं, कन्वर्जिंग लेंस। ये देखो, ये रे आ रही है, यहां पे मुड़ी, फिर बाहर निकलते हुए मुड़ी, यहां पे भी मुड़ी, यहां पे बेंड हुई, यहां पे बेंड हुई। तो लेंस में भी रे क्या करती है, रिफ्रैक्ट करती है। यहां पे मिल गई है रेज, ये रेज, ये लेंस रेज को कन्वर्ज करता है, तो उसका नाम रख लिया कन्वर्जिंग लेंस। इसका क्या नाम रख लिया, कन्वर्जिंग लेंस। अच्छा नेक्स्ट, अब एक प्रिज्म यूं पड़ा हुआ है, इसकी बेस ऊपर है, ये रे आ रही है, ये ऊपर को और ऊपर को मुड़ेगी, है ना, ऊपर की तरफ मुड़ेगी। एक मैंने प्रिज्म यूं रख दिया, ये रे आ रही है, ये नीचे को और नीचे को मुड़ेगी, यहाँ पे रिफ्रैक्ट होगी, यहाँ पे रिफ्रैक्ट होगी। अगर इन दोनों पीक्स को ज्वाइन करके ग्राइंड कर दूं तो उसकी ये शेप बन जाएगी, बन जाएगी ना। ऊपर वाला पार्ट इस प्रिज्म की तरह एक्ट करेगा, तो ये रे आ रही है, ये ऊपर को ऊपर को बेंड होगी। नीचे वाला पार्ट इस प्रिज्म की तरह एक्ट करेगा, ये रे आ रही है, इधर को रिफ्रैक्ट होगी, फिर इधर को रिफ्रैक्ट होगी। तो पैरेलल रेस को उसने डाइवर्ज कर दिया, तो इसको हम कह सकते हैं it is what, diverging lens. ये रेस को डाइवर्ज करता है तो ये डाइवर्जिंग लेंस है, ये रेस को कन्वर्ज करता है तो कन्वर्जिंग लेंस है। है ट्रांसपेरेंट, ये देखिए ये लेंस है, ये रे आ रही है यूं, और ये अवे फ्रॉम the normal, ये toward the normal, away from the, यहाँ पे नॉर्मल ये था, ये रे आ रही है और यूं करके यूं करके जा रही है। हाँ बेटा सही है, एनी कंफ्यूजन? तो अभी तक क्या पढ़ा, लेंस एनी ट्रांसपेरेंट मीडियम जिसपे कर्व होना जरूरी है, बाहर की तरफ कर्व हो तो कन्वेक्स, अंदर की तरफ कर्व हो तो कनकेव, ठीक है। फिर ऐसे लेंसेज, ऐसे लेंसेज क्या जो साइडों पे थिन है, दरमियान में थिक है वो कन्वेक्स होते हैं, और जो दरमियान में थिन है साइडों पे थिक है वो कनकेव होते हैं। कन्वेक्स लेंस क्या करते हैं, कन्वेक्स लेंस है, ये रेस को कन्वर्ज करते हैं, इनका नाम रखते हैं कन्वर्जिंग लेंस। कनकेव लेंस क्या करते हैं, रेस को डाइवर्ज करते हैं, इनका नाम रखते हैं डाइवर्जिंग लेंस। चाहे कन्वेक्स लेंस हो चाहे कनकेव लेंस हो, दोनों में रेज रिफ्रैक्ट करती हैं, दोनों में रिफ्रैक्शन इन्वॉल्व है, बेंडिंग इन्वॉल्व है, स्पीड चेंज इन्वॉल्व है। यहाँ पे फास्ट, यहाँ पे slow toward the normal, away from the normal. ये वही सीन हो रहा है दोबारा।
ठीक है बेटा, उसके बाद नेक्स्ट आ गया बेटा, अब हम लेंस को लेबल करना है, लेंस को लेबल करना है, लेंस में डिफरेंट चीज़ों को डिफाइन करना है। तो सबसे पहले हम डिफाइन करते हैं, फॉर एग्जांपल लेबोरेटरी लेंस का टॉप व्यू है, ये क्रॉस सेक्शनल व्यू इससे है या ऐसा है। टॉप व्यू से नहीं पता चलेगा कन्वेक्स है कि कनकेव है, साइड से अगर ऐसा है तो ये कन्वेक्स है, अगर ऐसा है तो ये कनकेव है। जो भी लेंस है इसका जो सेंटर होता है ना, सेंटर, ये जो लेंस का सेंटर होता है, सेंटर, ये सेंटर, ये जो लेंस का सेंटर होता है इसको बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर। क्या बोलते हैं? Optical centre. It is centre of lens. जहाँ पे पीछे रह जाएं, पॉज करें और दोबारा देख लें। What is, what is optical centre? It is centre of lens. Lens के सेंटर को ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं। और उसकी ये प्रॉपर्टी है, जो भी रे इधर से गुजरती है ना वो स्ट्रेट जाती है। Any ray passing through optical centre will go straight. यूं आ रही है स्ट्रेट जाएगी, इधर से आ रही है स्ट्रेट जाएगी, इधर से आ रही है तो इस पॉइंट से गुजरेगी स्ट्रेट जाएगी, चाहे ये लेंस हो। यूं रे आ रही है इसकी तरफ डायरेक्टेड है, ये स्ट्रेट जाएगी, यूं रे आ रही है इस तरह से स्ट्रेट जाएगी। तो जो रे भी ऑप्टिकल सेंटर से जाती है वो स्ट्रेट जाती है। Any ray passing through optical centre will go straight. सही है। नेक्स्ट, अपर्चर। अपर्चर क्या होता है? अपर्चर is basically lens की वो ओपनिंग है जिसके थ्रू लाइट पास कर सकती है। Aperture refers to the opening of lens diaphragm through which the light can pass. Lens के कितने एरिया से लाइट गुजर सकती है उससे वो अपर्चर से रिलेटेड है। अगर तो सर्कुलर लेंस है ना, सर्कुलर लेंस, तो जो उसका डायामीटर होता है वो उसका अपर्चर होता है। देखो फॉर एग्जांपल ये सर्कुलर लेंस है ना, तो उसका जो डायामीटर है ना ये अपर्चर है, ये अपर्चर है। अच्छा, ये साइड से देखोगे तो ये अपर्चर है, अपर्चर। अगर इस लेंस को देखोगे तो ये अपर्चर है। It is diameter of the lens, aperture is diameter of the lens. अगर ये लेबोरेटरी लेंस है, लेकिन अगर कैमरे में लेंस है तो कैमरे में ना लेंस की जो होता है ना वो कवर्ड होता है इन प्लेट्स के थ्रू। कैमरे में जो लेंस होता है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे प्लेट्स होती हैं, ये आगे पीछे स्लाइड हो सकती हैं कैमरे में लेंस में ना, ये, ये प्लेट होती है। अब इसका अपर्चर क्या है? ये अपर्चर है इसका, ये अपर्चर है, या ये अपर्चर है इसका, बाकी कवर कर दिया। अपर्चर, अपर्चर वो पार्ट ऑफ the lens होता है, उसका डायमीटर होता है जहां से लाइट गुजर सकती है। अगर लेबोरेटरी लेंस है ना, लैब लेंस है, तो उसका जो डायमीटर होता है तो वही अपर्चर होता है। तो it control the brightness of image. Aperture क्या करता है? ब्राइटनेस को कंट्रोल करता है। क्या मतलब? भाई ज़्यादा अपर्चर होगा, ये देखो ये लेंस है ना, ये इसका अपर्चर है, इस पर ज़्यादा रेस पास कर सकती है, ज़्यादा रेस पास कर सकती है, इसका अपर्चर बड़ा है तो जो इमेज बनेगा वो ब्राइटर बनेगा। अगर ये छोटा लेंस हो, इससे कम रेस पास करेंगे ना, कम रेस पास करेंगे तो कम रेस पास करेंगे तो इमेज लेस ब्राइटर होगा। तो it control the brightness of image, larger the aperture more light can pass through, so the brighter the image. तो ब्राइटनेस का ताल्लुक अपर्चर से है, aperture is related to brightness, aperture is related to brightness. हाँ जी, इट कंट्रोल द ब्राइटनेस, जितना अपर्चर ज़्यादा होगा उतना ब्राइटर इमेज बनेगा। अगर इस तरह का लेंस है तो ये इसका अपर्चर है, यहाँ पे ये अपर्चर है, यहाँ पे ये अपर्चर है। Aperture it is the diameter of the lens, जितना अपर्चर बड़ा होता है उतना इमेज ब्राइटर होता है। ठीक है जी, एक हमने पढ़ लिया लेंस के सेंटर को ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं, लेंस के डायमीटर को अपर्चर कहते हैं। We can change the aperture by covering the lens, हम लेंस को कवर कर दें बाय पेंटिंग द लेंस, उसके साइडों को पेंट कर दें तो अपर्चर छोटा हो जाएगा। ठीक है, कवर कर दें, वो जो प्लेट्स आ रही होती है ना कैमरे में, साइडों से प्लेट लेंस को कवर कर देती है, घुमाते हैं रिंग को तो साइडों में प्लेट आती रहती है यूं करके, जैसे कि देखें ये, ये गैप है ना, यूं प्लेट आगे आ जाएगी, लेंस को कवर कर दिया, अपर्चर छोटा हो गया, अपर्चर बड़ा हो गया, फिर छोटा हो गया, फिर बड़ा हो गया, एंड सो ऑन। तो अपर्चर को चेंज कर सकते हैं by covering the lens. Clear? Next definition, next definition है प्रिंसिपल एक्सिस। प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है बेटा? प्रिंसिपल एक्सिस वो होता है जो लेंस की सेंटर से गुजरता है और लेंस के प्लेन के नॉर्मल होता है। जहां पे लेंस पड़ा हुआ है ना, for example it is a line that passes through optical centre and it is normal to the plane of lens. मतलब ये लेंस है ना, वो यहां से गुजरती है और इस लेंस के प्लेन के परपेंडिकुलर होती है ये लाइन, इसको बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है? Principal axis it is a line that passes through optical centre, या ऑप्टिकल सेंटर से गुजरती है और perpendicular to the plane of lens, lens के प्लेन के परपेंडिकुलर होती है, इसको बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। ये प्रिंसिपल एक्सिस है, प्रिंसिपल एक्सिस। ये डेफिनेशन आपको आनी चाहिए। तो अगर ये लेंस है, ये लेंस है, ओहो बनाया नहीं, तो इसका प्रिंसिपल एक्सिस क्या होगा? इसके सेंटर से ये लाइन। इसका प्रिंसिपल एक्सिस क्या होगा? ये लाइन जो सेंटर से गुजरेगी और इसके प्लेन के, लेंस जिस प्लेन में पड़ा हुआ है, इस वर्टिकल प्लेन में पड़ा हुआ है, लेंस इस प्लेन में पड़ा हुआ है, इस सरफेस के अलोंग पड़ा हुआ है, वर्टिकल सरफेस के अलोंग, तो ये जो लाइन होती है ना जो ऑप्टिकल सेंटर से गुजरती है और लेंस के प्लेन के परपेंडिकुलर होती है, उसको बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। ठीक है बेटा, principal axis. Next, next, next definition है फोकल पॉइंट। फोकल पॉइंट, फोकल पॉइंट, फोकल पॉइंट वो होता है ऐसी रेज जो पैरेलल होती है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती है, आपस में पैरेलल होती है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती है, वो फोकल पॉइंट से पास करती हैं लेंस से गुजरने के बाद। तो क्या होता है जी focal point? It is a point at which parallel rays which are normal to the plane of lens meet. क्या मतलब? ये लेंस है, ये रे और ये रे आपस में भी पैरेलल हैं, प्रिंसिपल एक्सिस के भी पैरेलल हैं, या लेंस के प्लेन के परपेंडिकुलर हैं। ये जिस पॉइंट से गुजरेंगी इस पॉइंट को बोलते हैं focal point. Focal point, it is a point at which parallel rays which are normal to the plane of lens meet. या ऐसी पैरेलल रेज जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हैं वो मिलती हैं, उसको बोलते हैं principal axis. All parallel rays meet in focal plane. ये तो फोकल पॉइंट है ना बेटा, ये फोकल पॉइंट है। ये जो होता है ना, ये, ये, ये होता है फोकल प्लेन, ये होता है फोकल प्लेन। तो जितनी भी पैरेलल रेज होती है ना, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हैं तो फोकल पॉइंट से गुजर रही हैं, लेकिन इसके अलावा कोई और रेज हैं यूँ आ रही हैं, ये कहाँ पे मिलेंगी? ये ऑलमोस्ट यहाँ पे मिलेंगे। और कोई रेज आ रही है, फॉर एग्जांपल ये रेज हैं, एक रे ये आ रही है और एक रे ये आ रही है, तो स्ट्रेट जाएगी, ये यहाँ से गुजरेगी, यहाँ पे मिलेगी, फोकल प्लेन में मिलती है। जितनी भी पैरेलल रेज होती है फोकल प्लेन में मिलती है, और ये वाली पैरेलल रे जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है ये फोकल पॉइंट से गुजरती है। तो फोकल पॉइंट क्या होता है? It is a point at which parallel rays meet, parallel rays which are normal to the plane of lens meet. Other parallel rays focal plane में मिलेंगी। ये ब्लू वाली लाइन फोकल प्लेन है, फोकल प्लेन वो सरफेस होती है, फोकल प्लेन वो सरफेस होती है जो फोकल पॉइंट से गुजर रही है और लेंस के प्लेन के पैरेलल है। लेंस इस प्लेन में है ना, वो सरफेस भी इस प्लेन में है, इसको बोलते हैं फोकल प्लेन। फोकल पॉइंट और चीज़ है, फोकल प्लेन और चीज़ है। फोकल पॉइंट कहाँ पर होता है? फोकल प्लेन में ही होता है। पैरेलल रेज या तो focal, all parallel rays meet in focal plane, all parallel rays they meet in focal plane. और ऐसी पैरेलल रेज जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हैं वो फोकल पॉइंट पे मिलती हैं, वो फोकल पॉइंट पे मिलती हैं, ठीक है। तो ये डेफिनेशन आपको याद करनी है। Focal, focal point, focal point वो होता है जो पैरेलल रेज जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती है यहाँ से मिलती है, ठीक है। अच्छा, next, rays parallel to principal axis meet at focal point. Rays parallel to principal axis, ऐसी रेज जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हैं वो फोकल पॉइंट से गुजरती हैं।
ओके बेटा, तो ये लेंस है, ये रेज आ रही है, देखो ये रेज, ये रे पैरेलल रे आ रही है, यहाँ पे मिल रही है, और ये प्रिंसिपल एक्सिस के भी पैरेलल है, ये सॉरी ये प्रिंसिपल एक्सिस के भी पैरेलल है, ये प्रिंसिपल एक्सिस के भी पैरेलल है, तो यहाँ से गुजर रही है, तो ये फोकल पॉइंट है, फोकल पॉइंट, देखो ये फोकल पॉइंट है, पैरेलल रेज आई, फोकल पॉइंट, ये पैरेलल रेज आके यहाँ से मिल रही है, ये फोकल पॉइंट है। और फोकल डिस्टेंस को फोकल लेंथ कहते हैं, पढ़ेंगे अभी। अच्छा ये वाला लेंस है तो क्या होगा, इसमें क्या होगा, parallel rays they appear to meet, you know, ये रेज आए, ये रेज आई, ये तो डाइवर्ज कर जाएंगी ना, ये रे आएगी यूं डाइवर्ज कर जाएगी, इधर रे आएगी यूं यूं डाइवर्ज कर जाएगी। इसको अब ये तो कभी नहीं मिलेंगी, इसको भी पीछे तक एक्सटेंड करो, इसको भी पीछे तक एक्सटेंड करो, they appear to meet here, इसको बोलते हैं फोकल पॉइंट। ये फोकल पॉइंट है, ये फोकल पॉइंट है, ये वर्चुअल फोकल पॉइंट है, उसमें रियल फोकल पॉइंट होता है। उसमें क्या होता है, ये रे आ रही है, ये रे आ रही है, यहाँ पे मिलती है, ये रियल फोकल पॉइंट है। ये भी फोकल पॉइंट है, ये भी फोकल पॉइंट है, ये रियल फोकल पॉइंट है, ये वर्चुअल फोकल पॉइंट है। Next definition, focal length. Focal length क्या होता है? It is a distance between optical centre and focal point. It is a distance between optical centre and focal point. Focal length, it is a distance between optical centre and focal point. Optical centre से लेके फोकल पॉइंट तक जो डिस्टेंस होता है उसको बोलते हैं फोकल लेंथ। तो you know दोबारा देख लें, ये ऑप्टिकल सेंटर है ना और ये फोकल पॉइंट है, ये जो डिस्टेंस है ना ये फोकल लेंथ है, फोकल लेंथ। ये डिस्टेंस, फोकल डिस्टेंस जो कहा हुआ है ना, बेसिकली फोकल लेंथ है, ये, ये फोकल लेंथ है, फोकल लेंथ। इस केस में यूं गई, यूं रेज चली गई, यूं गई, यूं चली गई, ये दोनों rays they appear to meet here, ये फोकल पॉइंट है, तो ये जो डिस्टेंस है ये फोकल लेंथ है, focal length, the distance between optical centre and focal point, focal length. यहाँ पे ये फोकल लेंथ है, लेंस के सेंटर से लेके ये डिस्टेंस, फोकल लेंथ। अच्छा भाई, फोकल लेंथ, फोकल लेंथ किस किस चीज़ पे डिपेंड करती है? Focal length depend on three things. Focal length, parallel rays lens से गुजरने के बाद जहां पे मिलती हैं, ऑप्टिकल सेंटर से लेके उस पॉइंट का डिस्टेंस, उस फोकल पॉइंट के डिस्टेंस को फोकल लेंथ कहते हैं। फोकल लेंथ तीन चीज़ों पे डिपेंड करती है। Number one, thickness of the lens. बेटा देखो, एक लेंस ये थिन है और एक लेंस ये थिक है, कौन सा रेज को ज़्यादा बेंड करेगा, ए के B? Obviously B, B rays को ज़्यादा बेंड करेगा। अब ये रेज आ रही हैं, ये कम बेंड करेगा, रेज दूर जाके मिलेंगी, कम बेंड करेगा, रेज दूर जाके मिलेंगी, ये इसकी फोकल लेंथ है। ये क्या करेगा, ये रेज को ज़्यादा बेंड करेगा, ये रेज को ज़्यादा ज़्यादा बेंड करेगा, रेज करीब मिल जाएंगी, तो उसकी फोकल लेंथ क्या होगी, स्मॉलर, इसकी फोकल लेंथ होगी लॉन्गर। तो जितना लेंस थिक होगा उतनी फोकल लेंथ छोटी होगी। थिक लेंस रेज को ज़्यादा बेंड करेगा। देखो, thicker the lens more bending of rays so that they meet closer, therefore smaller focal length. Thicker the lens, more bending of rays, thicker lens more bend करेगा, so the rays meet closer, therefore smaller focal length. बना के दिखा दूं दोबारा। पत, ये पतला लेंस है और ये मोटा लेंस है, ये रेज को कम बेंड करेगा और ये रेज को ज़्यादा बेंड करेगा। थिकर लेंस रेज को ज़्यादा बेंड करेगा, जल्दी मिल जाएंगी ना, ये दूर जाके मिलेंगी। इसकी फोकल लेंथ क्या है, कम, इसकी फोकल लेंथ क्या है, ज़्यादा। तो फोकल लेंथ किस पे डिपेंड करती है, थिकनेस ऑफ लेंस पे। जितना लेंस थिक होगा उतनी फोकल लेंथ छोटी होगी। Number two, material of the lens. Denser material का लेंस बना हुआ है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है, वो रेज को ज़्यादा मोड़ेगा। जो लेस डेंस मटेरियल का बना हुआ है, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है, वो रेज को कम बेंड करेगा। तो जो रेज को ज़्यादा बेंड करेगा उसकी फोकल लेंथ छोटी होगी। सो क्या लिखें, denser the material of lens और larger the refractive index, more bending of rays so that the ray meets closer, therefore smaller focal length. देखो ऐसे ड्रॉ करते हैं, इसको मिटा रहा हूँ। एक ये लेंस है, ये लेस डेंस मटेरियल का है, और एक ये लेंस है, सेम थिकनेस का है। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है। ये रेज को कम मोड़ेगा तो रेज दूर जाके मिलेंगी, कम बेंड होंगी। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है, ये रेज को ज़्यादा मोड़ेगा, देखो ये ज़्यादा मोड़ है, तो जितना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होगा उतनी फोकल लेंथ छोटी होगी, जितना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा उतनी फोकल लेंथ लॉन्गर होगी। फोकल लेंथ जहाँ पे रेज मिलती हैं, पैरेलल रेज जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती है, जहाँ पे मिलती है उसको बोलते हैं फोकल पॉइंट, और उसका डिस्टेंस होता है फोकल लेंथ ऑप्टिकल सेंटर से। Number three, medium around the lens. बेटा ये लेंस पड़ा हुआ है, सपोज ये लेंस पड़ा हुआ है एयर में, तो इस तरह रेज जा रही है। अगर मैं इसी लेंस को, इसी लेंस को पानी में रख दूंगा, पानी में, पानी में रख दूंगा, पानी में रख दूंगा तो पानी से जब लेंस पे आएगी तो कम बेंड होगा, कम स्पीड चेंज। बेटा एयर से ग्लास में आ रही है, more density difference, more speed change, more bending. ये क्या है? वाटर, वाटर से रेज आ रही है, तो क्या होगी? ये, ये कम बेंड होंगी। गलत गलती से बनी, सही तरह बनाता हूँ, सारी मिटा रहा हूँ। मीडियम अराउंड द लेंस पहले लिख लेते हैं, चले। Medium around the lens, denser the medium around the lens, less bending of rays, so the rays meet far away, therefore longer focal length. क्या मतलब? ये लेंस है जो कि एयर में पड़ा हुआ है, एयर से ग्लास में रे आएगी, more speed change more bending, करीब मिल जाएंगी, more speed change more bending, ये एयर से आ रही है, एयर, एयर से ग्लास में आ रही है। अब उसी को लेंस को मैंने पानी में रख दिया, अब यहाँ पे पानी है, पानी से ग्लास पे less speed change less bending, less speed change less bending, तो रेज दूर जाके मिलेंगी। तो ये फोकल लेंथ क्या होगी बेटा? लॉन्गर। तो पानी में फोकल लेंथ लॉन्गर होगी, मतलब denser medium around the lens है ना, पानी है ना, पानी में फोकल लेंथ लॉन्गर होगी और यहाँ पे फोकल लेंथ छोटी होगी। ठीक है बेटा, अभी तक क्या पढ़ा है हमने, जल्दी से सुनने। अभी तक हमने ये पढ़ा है कि any transparent medium whose at least one side is curved is a lens. Lens वो होता है जिसकी कम से कम एक साइड जो होती है ना वो कर्व होती है, वो लेंस होता है। ठीक है, फिर कर्व दो किस्म का होता है, बाहर की तरफ अंदर की तरफ, बाहर की तरफ कन्वेक्स, अंदर की तरफ कनकेव। फिर हमने बात की ऐसे लेंस जो बाहर की तरफ कर्व्ड है, जो दरमियान में थिक है साइडों पे थिन है, जो दरमियान में थिक है साइडों पे थिन है, उनको बोलते हैं कन्वेक्स लेंस। और कन्वेक्स लेंस रेज को कन्वर्ज करते हैं, उनको बोलते हैं कन्वर्जिंग लेंस। दूसरे लेंस के होते हैं इस तरह वाले लेंस होते हैं, ऐसे लेंस जो थिन फ्रॉम सेंटर ऐसे कर्व होता है, concave lens, thin from centre thick from edges, ये रेज को डाइवर्ज करती हैं, इनका नाम रख लिया डाइवर्जिंग लेंस। कोई भी लेंस है उसके सेंटर को बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर, ऑप्टिकल सेंटर से जो भी रे जाएगी वो स्ट्रेट जाएगी। लेंस के डायमीटर को बोलते हैं aperture, aperture, aperture diameter of the lens होता है। हम अपर्चर चेंज कर सकते हैं कवर करके लेंस को, तोड़ करके लेंस को, पेंट करके लेंस को, उसके आगे कोई चीज़ रख के लेंस के अपर्चर को चेंज। अपर्चर जितना बड़ा होता है ज़्यादा रेस पास होती है, इमेज ब्राइटर होता है। अपर्चर छोटा होगा, कम रेस पास करेंगी, ब्राइटनेस कम हो जाएगी। अपर्चर का इमेज साइज से कोई रिलेशन नहीं है, इमेज पोजीशन से इमेज साइज से कोई रिलेशन नहीं है अपर्चर का। फिर हमने पढ़ा लेंस के सेंटर से जो एक्सिस गुजरता है, लेंस के सेंटर से जो लाइन गुजरती है और लेंस के प्लेन के परपेंडिकुलर होती है, उसको बोलते हैं फोकल, उसको बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। प्रिंसिपल एक्सिस क्या होता है? ऐसी लाइन जो लेंस के सेंटर से गुजरती है, प्रिंसिपल एक्सिस। ये देखो, ये लेंस, लेंस का सेंटर ऑप्टिकल सेंटर, ये इसका डायमीटर अपर्चर, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन प्रिंसिपल एक्सिस। फिर जो रेज पैरेलल होती हैं, पैरेलल रेज जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती हैं, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती हैं रेज, ये फोकल पॉइंट पे मिलती हैं, तो ये फोकल पॉइंट और ये डिस्टेंस फोकल लेंथ।
आपको लेबल करना आना चाहिए। ऑप्टिकल सेंटर, उसके बाद ये अपर्चर, अपर्चर, ये ऑप्टिकल सेंटर, ये अपर्चर, ये जो दरमियान वाली लाइन है ये प्रिंसिपल एक्सिस, और जो प्रिंसिपल एक्सिस की पैरेलल रेज होती हैं वो जिस पॉइंट पे मिलती है इसको बोलते हैं फोकल पॉइंट। फोकल पॉइंट या प्रिंसिपल फोकस एक ही बात है। फोकल पॉइंट, पॉइंट, पॉइंट लिखना था, फोकल पॉइंट, ये फोकल पॉइंट है। और ये डिस्टेंस होता है फोकल लेंथ। फोकल लेंथ तीन चीज़ों पे डिपेंड करता है। थिकनेस ऑफ द लेंस, जितना लेंस थिक होगा रेस को ज़्यादा मोड़ेगा, करीब मिल जाएंगी, फोकल लेंथ छोटी हो जाएगी। पतला लेंस है, रेस को कम मोड़ेगा, दूर जाके मिलेगी, फोकल लेंथ लॉन्गर होगी। ऐसे मटेरियल का लेंस बना हुआ है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, बेंडिंग एबिलिटी ज़्यादा है, वो रेस को ज़्यादा मोड़ेगा, करीब मिल जाएंगी, फोकल लेंथ छोटी हो जाएगी। तो जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होगा तो फोकल लेंथ छोटी होगी, एंड वाइस वर्सा। अच्छा, फिर लेंस अगर एयर में पड़ा हुआ है तो उसकी फोकल लेंथ छोटी होगी, क्योंकि एयर से अगर ग्लास का लेंस है तो स्पीड चेंज ज़्यादा है, मोर बेंडिंग, करीब मिल जाएंगी, ज़्यादा बेंड होगी, करीब मिल जाएंगी, फोकल लेंथ छोटी हो जाएगी। अगर वही लेंस पानी में पड़ा हुआ है, पानी से ग्लास में रेज आ रही हैं, लेस स्पीड चेंज, पानी भी तो डेंसर ही है ना, ग्लास थोड़ा ज़्यादा डेंस है, पानी और ग्लास की डेंसिटी में कम डिफरेंस है, एयर और ग्लास की डेंसिटी में ज़्यादा डिफरेंस है। जितना डेंसिटी डिफरेंस ज़्यादा होगा उतना स्पीड चेंज ज़्यादा होगा। तो पानी से ग्लास में डेंसिटी डिफरेंस कम है, स्पीड चेंज कम है, कम बेंडिंग होगी, दूर जाके मिलेंगी, लॉन्गर फोकल लेंथ। यही पढ़ा हमने आप, ठीक है बेटा, अगले लेक्चर में आगे चीज़ें पढ़ेंगे। Thank you students.